करीब एक घंटे पंद्रह मिनट की इस बजट स्पीच में रेलवे मिनिस्टर ने कई बड़े बड़े ऐलान किए। हम आपको बजट के मेन पॉइंट्स बता देते हैं। Rail Budget तीन नई ट्रेन का ऐलान कर रहा है। हमसफर, उदय और तेजस नाम की ट्रेन चलेंगी। हमसफर पूरी तरह से एसी ट्रेन होगी, उदय डबल डेकर ट्रेन होगी और ये रात को ही चलेगी। Tejas semi high speed train होगी, इसकी मिनिमम स्पीड 130 किलोमीटर होगी। अनकंफर्म टिकट वालों के लिए हर ट्रेन में दीनदयाल नाम से एक कोच चलाया जाएगा। आम लोगों के लिए अंत्योदय पैसेंजर ट्रेन चलाई जाएगी। रेल किराए और फ्रेट में कोई इजाफा नहीं किया गया है, जो जैसा मैंने आपको सुबह बताया था। लेडीज कोच में बीच में आरक्षण दिया जाएगा। 400 स्टेशन पर वाईफाई की सुविधा होगी। इनमें से 100 स्टेशन को इसी साल वाईफाई से जोड़ दिया जाएगा। सीनियर सिटीजन्स को, बूढ़े लोगों को उनकी परेशानी का ध्यान में रखते हुए उनके लिए लोअर बर्थ का कोटा 50 परसेंट बढ़ा दिया गया है। अब हर रेलगाड़ी में 120 लोअर बर्थ सीनियर सिटीजन्स के लिए जरूर रहेंगे। पैसेंजर ट्रेन की स्पीड बढ़ाई जाएगी। हर पैसेंजर ट्रेन की speed minimum 80 kilometre per hour करने का प्लान है। सभी ट्रेनों को वक्त पर चलाने का टारगेट रखा गया है। 2020 तक अनमैन्ड क्रॉसिंग खत्म कर दी जाएगी। सभी रेलवे स्टेशन पर सीसीटीवी से नजर रखी जाएगी। इस साल 2000 किलोमीटर रेलवे ट्रैक का इलेक्ट्रिफिकेशन किया जाएगा। तीर्थ स्थानों के स्टेशन चमकाए जाएंगे और उनकी जगह आस्था सर्किट ट्रेन चलाई जाएंगी। और बहुत सारे प्लान्स हैं और उनकी डिटेल्स क्या है ये जानने के लिए सौरभ के पास चलते हैं। सौरभ,
बहुत सारी बातें आपने बताई रजत जी। कुछ और अहम बातें इस Rail Budget की जो मुख्य बिंदु रहे। दो साल में 400 स्टेशनों पर वाईफाई की सुविधा होगी और एसएमएस से टॉयलेट कोच साफ कराने की सुविधा भी मुहैया कराई जाएगी। वरिष्ठ नागरिकों का जो कोटा है बर्थ का वो 50 फीसदी बढ़ाया गया और महिलाओं के लिए बोगी के बीच में रिजर्वेशन दिया जाएगा, ये सुविधा को उनकी सुरक्षा को देखते हुए। और इसके अलावा ये जो 400 स्टेशनों पर वाईफाई लगने इसमें से 100 इस साल ही लगाए जाएंगे। अनरिजर्व्ड अंत्योदय ट्रेन दीनदयाल डिब्बे, ये जो नॉन रिजर्व कैटेगरी है उसके लिए होगा और रिजर्व सीट के लिए हमसफर ट्रेन चलाई जाएगी जिसमें सिर्फ एसी थ्री टियर डिब्बे होंगे। तेजस ट्रेन चलेगी जिसकी रफ्तार होगी 130 किलोमीटर और Uday double decker AC train भी होगी, ये ओवरनाइट जर्नी के लिए है। और अनारक्षित डब्बे जो है उनको बढ़ाने की बात की गई है। मुंबई के लिए दो एलिवेटेड ट्रैक्स के बारे में चर्चा की गई, चर्चगेट विरार, सीएसटी पनवेल, ये एलिवेटेड रूट्स होंगे। और मुंबई के प्लेटफॉर्म को मेट्रो के साथ जोड़ा जाएगा, यानी रेल और मेट्रो का एक तरीके से मिलाप किया जाएगा और लोकल प्लेटफॉर्म्स जो होंगे उनकी ऊंचाई बढ़ाई जाएगी। मुंबई से अहमदाबाद के बीच एक हाई स्पीड ट्रेन चलाई जाएगी, इसको बुलेट ट्रेन का नाम नहीं दिया, हाई स्पीड ट्रेन का नाम दिया है। दिल्ली के लिए भी कुछ खास था। दिल्ली में जैसे रिंग रोड है, सब दिल्ली वासी जानते हैं, ऐसे एक रिंग रेल बनेगी और रिंग रेल नेटवर्क में कुल 21 स्टेशन दिल्ली के चारों तरफ बनाए जाएंगे एक सर्कुलर में, ताकि रोड की तर्ज पर दिल्ली को सर्कुलर रे, रेल से भी जोड़ा जा सके। तो ये दिल्ली, मुंबई और इसके अलावा खास तौर पर जो इस बार ध्यान दिया गया है वो अनारक्षित कैटेगरी के लिए भी दिया गया है। रजत जी।
सौरभ, बहुत सारी बातें आपने बताई और सबसे बड़ी बात मैं कहूँगा, Suresh Prabhu ने यात्री किराए में किसी तरह की बढ़ोतरी नहीं की। उन्होंने कहा कि खर्च कम करेंगे, फंड रेज करेंगे और सबसे बड़ी बात, रेलवे आम आदमी की सुविधाओं को सबसे ऊपर रखेगा। रेलवे में हर काम को पूरी तरह से ट्रांसपेरेंट बनाया जाएगा। Suresh Prabhu का दावा है कि आम लोगों को रेलवे ज़्यादा से ज़्यादा सुविधाएं दे सकेगा, इसका ख्याल उन्होंने रखा है। Suresh Prabhu ने यह भी दावा किया कि सबका साथ सबका विकास कोई नारा नहीं है, ये सरकार की पॉलिसी है जो इस बजट में इंप्लीमेंट की जाएगी। Suresh Prabhu ने कहा कि सरकार पूरी तरह से जनरल डिब्बों वाली अंत्योदय एक्सप्रेस शुरू करेगी। ये ट्रेन बिजी रूट पर चलाई जाएंगी। इसके अलावा तीन चार जनरल कोचेज ट्रेन में लगाए जाएंगे। इन्हें दीनदयाल कोच का नाम दिया गया है। इसमें ज़्यादा मोबाइल चार्जिंग के पॉइंट्स होंगे, पीने के पानी का इंतजाम होगा। Suresh Prabhu ने तीन तरह के नई ट्रेन चलाने का ऐलान किया है। पहली ट्रेन हमसफर नाम की होगी। इस ट्रेन में सिर्फ थर्ड क्लास एसी कोच होंगे। ट्रेन में खाना ऑर्डर पर मिलेगा। इसके अलावा तेजस और उदय ट्रेन चलेगी। तेजस फास्ट ट्रेन होगी जो 130 किलोमीटर से ज़्यादा की रफ्तार पर भी चल सकती है। कुछ रूट्स पर डबल डेकर ट्रेन चलाने का ऐलान भी Suresh Prabhu ने आज किया है। Suresh Prabhu ने कहा कि सीनियर सिटीजन की परेशानी को ध्यान में रखते हुए उन्होंने ट्रेन में सीनियर सिटीजन को लोअर बर्थ देने का कोटा 50 परसेंट बढ़ा दिया है। अब हर रेलगाड़ी में 120 लोअर बर्थ सीनियर सिटीजन के लिए रिजर्व रहेगी। महिलाओं की सुरक्षा का ध्यान रखते हुए एक सौ बयासी नंबर को एक्टिव कर दिया गया है। महिलाएं 182 पर फोन करके 24 घंटे किसी भी वक्त मदद के लिए गुहार लगा सकती हैं। इसके अलावा हर श्रेणी में महिलाओं के लिए 30 परसेंट सीटें आरक्षित होंगी। Suresh Prabhu ने कहा कि सामान्य श्रेणी यानी जनरल कैटेगरी कोचेज में मोबाइल फोन के चार्जिंग पॉइंट दिए गए हैं। कुछ चुने हुए स्टेशन पर डिस्पोजेबल वेंडिंग शीट्स उपलब्ध कराई जा रही हैं। पच्चीस हजार स्टेशन पर साफ पीने के पानी का इंतजाम किया गया है। Suresh Prabhu ने कहा कि करीब पैंसठ हजार स्लीपर बर्थ वाले साढ़े आठ सौ कोचेज बनाए गए हैं। इस साल 311 स्टेशन पर सीसीटीवी लगाए गए हैं और जल्द से जल्द सभी स्टेशन पर यह सीसीटीवी लगाने की कोशिश होगी। इस साल 100 स्टेशन को वाईफाई से लैस कर दिया गया है। अगले साल 400 स्टेशन पर वाईफाई की फैसिलिटी मिलने का लक्ष्य रखा गया है। मेरे साथ बीजेपी नेता शाहनवाज हुसैन है, रेलवे के former finance commissioner MP Srivastava हैं और पुष्पेश पंत हमारे साथ में हैं और former railway minister Dinesh Trivedi हमारे साथ होंगे। श्रीवास्तव जी, मैं आप सबसे पहले आपसे रिएक्शन जानना चाहता हूं। आपने इतने सारे Rail Budget देखे हैं, क्या फर्क लगा पिछले बजट्स में और इस बजट में?
देखिए, मेरे हिसाब से पिछले बजट में मुझे ज़्यादा डीपोलिटिसाइजेशन लगा था।
इस बजट में थोड़ी Politics आ गई है, क्योंकि जिस किस्म से तीन नई किस्म की ट्रेनों का अनाउंसमेंट हुआ है, इसके मतलब है इस किस्म की बहुत सारी गाड़ियाँ चलेंगी। जिस किस्म से पैसेंजर फेयर को जो कि आज को रेलवे फ्रेट से सब्सिडाइज हो रहा है, क्योंकि हम मुश्किल से 48 प्रतिशत जितना खर्चा होता है उतना रेलवे फेयर से पाते हैं, उसकी बढ़ोतरी नहीं की गई है। तीसरी चीज़ ये है कि जो आ, आ, अगले साल बत्तीस हज़ार करोड़ पे कमीशन का खर्चा आने वाला है, उसको कैसे इसमें निभाएंगे ये मुझे इसमें नज़र नहीं आया, क्योंकि किराए नहीं बढ़ाए गए हैं। आपको आज की स्थिति ये है कि इस साल अब तक जो दिसंबर के आंकड़े हैं उसके हिसाब से पैसेंजर की संख्या भी कम हुई है जो हमारे बजट एस्टिमेट थे, और फ्रेट की संख्या भी कम हुई है जो हमारे बजट एस्टिमेट थे। तो अगर इस साल ही कमी है तो अगले साल कितना बढ़ेगा ये कुछ इसमें पता नहीं चला। उन्होंने ये ज़रूर कहा है कि 8,620 करोड़ रुपए की हम बचत करेंगे। ये हो सकता है बचत इस साल उनकी संभव रही हो क्योंकि डीजल के प्राइसेस कम हुए हैं। उन्होंने काफ़ी एनर्जी सेविंग की एफर्ट्स किए हैं, बिजली कंपनियों से समझौता किया है, ये किया है, बहुत सारी किए हैं। पर क्या ये चीज़ें अगले साल भी काम करेंगी कि नहीं करेंगी, ये इसमें हमें।
जी, ये वाकई में ये सारे सवाल हैं जिनके जवाब मिलने बाकी है।